जेहिं दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो आपके लिकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साथ के बन लाइनर भूत ही महत्वपूल को उसन आंसर हैं तो वीडियो को पूरा वस्ते देखना हैं अगर आप चैनल पर पहली बार आ तो आपका यहाँ पर सही आंसर है स्वेंभू स्वेंभू आपका यहाँ पर राइट आंसर है अंगला कॉस्चन क्या है देखे क्या अब्रंस के प्रतम एतिहासिक वैया करन हैं तो कौन है यह आपके लिए बताना है यहाँ पर अब्रंस के प्रतम एतिहासिक वैया करन तो सरहपा आपका यहाँ पर राइट आंसर है हिंदी के परतम कभी जो हैं सरहपा हैं कौन सरहपा हैं और जो सरहपा हैं इन्हों भी सदी के कभी हैं तो यह आपके लिए याद रखना है अंगला कॉस्चन है क्या है हिंदी में दोहाच वापाई का सर परतम प्रियोग किया है तो ह प्रत्वी रासो चंदबरदाई ये आपके लिए याद रखना है बिल्कुल सई अंगला कॉस्चन क्या है हिंदी साहित का प्रत्वी राज रासू है कौनसा प्रत्वी राज रासू अंगला कॉस्चन है कॉस्चन नमबर आठ आप से पूंचा क्या है हिंदी काप में प्रत्व 12 मासा बंडन हुआ है तो हिंदी काप में जो प्रत्व 12 मासा बंडन हुआ वी स स्ल्देव रासू राइट आंसर है। अंगला क्या पूचा या है तो देखिए यहां पर अंगला क्या आपसे पूचा क्या है किसी भारतिय भासा में रच्छत, इसलाम, धर्मा, लंभी कभी की पृर्थम रचना कौन्शी है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा संदेश रासक, अब्दुल रह्मान आपका यहाँ पर सही आंसर है, जो संदेश रासक है, अब्दुल रह्मान जीकी है, आपके लिए रखना है प्रिथम रचना, अंगला कॉस्चन क्या है, तो देखें, हिंदी के प्रिथम गीतकार है, आपसे तो आपका जो राइट आंसर है भै आपका राइट आंसर विद्ध्या पती कौन है विद्ध्या पती आपका है यहाँ पर सई आंसर है हिंदी में सर परत्म जो मुक्रियों की सुरुआत की थी वह किस ने की तो यह आपके लिए बताने question number 14 का right answer, क्या होगा question number 14 का सही answer, तो आपका यहाँ पर जो right answer है वह है मीरा भाई, मीरा भाई आपका यहाँ पर सही answer है, विल्कुल सही मीरा भाई जिन्हों ने बताया है, उनका सही answer है, अंगला question क्या है तो देखे, कृष्ण भक्ती काभ्य का सब सबसे प्रिसिद्ध जो काभ्यव है सूर्सागर सूर्दास करें सूर्सागर आपका यहां पर राइट आंसर है अंगला कौशन राम भक्ति का सबसे प्रिसिद्ध काभ्य कौन सा है तो यहां पर आपके लिए राम भक्ति का बताने सबसे प्रिसिद्ध काभ्य कौन सा है तो र परतंगे माला प्रफम व्यक्ति कौन है, तो प्रफ रहक कौन है तो आपका राइट आंसर जार्ट姐 गिरेशन आपकी है, अंचलिए कोस्टन क्या है? तो देखिए, रीती कब्ल का सर प्रफम ग्रंथ है, रीती कब्ल का सरी प्रफम ग्रंथ है, कौस्टन नंबर अठारा का रायट आंसर बताना है तो हित तरंगणी किरपाराम का या जो है रायट आंसर आपके यहाँ पर है खडिवोली के पृरफ़म स्वा चंदताबाधी कभी कौन मानी जाती हैं बिलकुल सही अंग्ला कोस्चन है खड़ी बोली का प्रतम महाकाब है तो खड़ी बोली का प्रतम महाकाब है कौन सा है यह आपके लिए बताना है तो खड़ी बोली का जो प्रतम महाकाब है वह है प्रिये प्रवास हरिवाद जी का प्रिये प्रवास हरिवाद जी का यह है और खड़ी बोली का प्रतम महाकाब ह अंगला कॉस्चेन है चायबाद की परतम किर्थी कौन सी है चायबाद की परतम किर्थी बताना है और आपका राइट आंसर है जर्ना जर्ना आपका राइट आंसर है 1918 में परताथ की ए है चायबाद की परतम किर्थी मानी जाती है अंगला कॉस्चेन है आपर पूँचे गया ह मुक्त शंद का पर्थम प्रियोग करता कौन है तो मुक्त शंद का पर्थम प्रियोग करता जो है निराला जूही की कली आपका यहां पर सही आंसर इसमें प्रियोग किया गया है तो मुक्त शंद का प्रियोग करता जो है निराला आपका राइट आंसर यहां पर है निराला की प्रतम कवीता है निराला जी की प्रतम कवीता तेश का सही आंसर होगा जूही की कली उननेस सो सोला में प्रकासन होगी निराला की प्रतम कवीता है जूही की कली अंगला कोस्टियन प्रियोग बाद सब्द का प्रतम प्रियोग किस ने किया है प्रियोग बात सब्द जो है इसका प्रतम प्रियोग जो किया है वह किसने किया है यह आपके लिए बताना है तो आपका यहाँ पर राइट आंसर नंदुलारे बाच पिये आपका राइट आंसर होगा नई कवीता का नाम दिया, नई कवीता का नाम दिया है, किसने दिया नई कवीता नाम दिया है, तो ए नाम किसने दिया है, यह आपके लिए बताना है, तो अग्ये, अग्ये ने यह नाम दिया है नई कवीता, अग्ये की पिर्थम का विकृति कौन सी है, अग्ये की पिर्थम क पन्यास आप से पूँचा है तो परिच्छा गुरु लाला सिरी नवास दास करे थे परिच्छा गुरु यह हिंदी का परिच्छा गुरु और लाला सिरी नवास दास का यह उपन्यास है अंगले कोस्चन है प्रियम चंद का मूल रूप से हिंदी में लिखेत परताम पन्यास जो है वह काया कल्प है उन प्रकासन इसका 1926 में हुआ था तो काया कल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है इलाचंद जोसी का प्रताम पन्यास कौन सा है यह आपके लिए बताने 29 का राइट आंसर तो 29 का सही आंसर है इलाचंद जोसी जो है इनका प्रताम पन्यास है वह है घ्र कौन सा है चित लेखा अग्ये का पिर्थाम पन्यास पूंचा है आपसे अग्ये जी का पिर्थाम पन्यास कौन सा है तो सेखर एक जीवनी आपका यहां पर राइट आंसर है सेखर एक जीवनी आपका सही आंसर है बिल्कुल सही अंगला कॉस्चन है रेनू का पिर्थाम पन्य आपका इनास कौनसा है धहें कि पर्थम मॉलेक कहानी बताना है तो कौनसी है घंडी की पर्थम मॉलेक कहानी इंदुमथी- आपका रायट की पिर्थम कहानी लेखिका आपसे पूंचा गया है तो आपका राइट आंसर है बंग महिला बंग महिला आपका राइट आंसर है राजंदर बाला घोस बंग महिला राजंदर बाला घोस कहानी इनकी थी दुलाई वाली कौनसी थी दुलाई वाली इनकी कहानी थी और पिर्थ 1111 में जो है प्रिकासित हुई थी इंदू पत्रिका में इंदू पत्रिका याद रखना है प्रेमचंद की प्रितम कहानी है तो प्रेमचंद जी की जो प्रितम कहानी है वपंच परमिश्वर इसका प्रिकास अंकाल है 1916 1916 इसका राइट आंसर होगा प्रिकास अंकाल अंगले question यहाँ पर पूंचा गिया है कमली स्वर का प्रिथम कहा नी संग रहे question number 49 का right answer कमली स्वर का प्रिथम कहा नी संग रहे कौन सा है तो आपका right answer है क्या है answer राजा निर्वसिया विल्कुल सही अंगले question क्या है तो question number 40 आप से पूंचा है हिंदी का प्रिथम मौलेक नाटक भार्तियंदू ने माना है तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर नहोस गोपाल चंद जो नहोस गोपाल चंद जी का यह जो है नाटक है मौलेक नाटक हिंदी का प्रिथम मौलेक नाटक माना है भार्तियंदू जी ने नहुसको गोपाल चंद जी का यह हैं तो इस परकार अपनी यहाँ पर बहुत ही महत्वपून कॉशन कम्प्लीट हुए क्यांसा लगा ये वीडियो कमेंट में आपके लिए बताना है अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करने बेल आइकन दमाएं और पर कलिक करें ताकि यहाँ वीडियो की जानकारी आपके आँ तक पहुंचे जादस जादस वीडियो को सिर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलने तो आज की वीडियो हैं बस इतना ही सभी के लिए बहूत बहुत धन्यवाद जैए हिंद